Welcome back to Gyanvarsha. आज हम लोग डिस्कस करेंगे किंगडम FUNGI के बारे में। तो हम लोग पहले कुछ बेसिक पॉइंट्स डिस्कस करते हैं कि FUNGI कैसा होता है, क्या दिखता है। पहले मैं आपको कुछ बेसिक पॉइंट्स बताती हूँ। देखिए, ये आपका हाईफाई है एक, ये अगेन एक हाईफाई है। ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो होते हैं उन्हें हम बोलते हैं हाईफाई, ठीक है। लेकिन जब ये एग्रीगेट हो जाएँगे और तो हम इन्हें बोलेंगे, काफ़ी सारे हाईफाई को मिला के हम बोलते हैं माइसीलियम। Are you getting? काफ़ी सारे हाईफाई को मिला के बोलते हैं माइसीलियम। अब ये हाईफाई जो है वॉल से सेपरेट हो जाएँगे, इन वॉल्स को बोलते हैं हम सेप्टा। Are you getting? और जो इनका साइटोप्लाज्म है वो मतलब ये कंपार्टमेंट्स में डिवाइड हो जाएँगे। Are you getting? ये एक कंपार्टमेंट बन गया, ये दूसरा कंपार्टमेंट, तो इन्हें बोलते हैं हम सेप्टा। Are you getting? तो हम इसके बारे में कुछ पॉइंट्स पढ़ते हैं। देखिए, ये हेट्रोट्रॉफिक होते हैं, हमें पता है। ये सिंगल सेल्ड और मल्टी सेलुलर होते हैं। अगर multi cellular fungi composed of network long filamentous branched structure called hyphae, और हाईफाई अगर फिर एग्रीगेट होगा तो क्या बनाएगा? Mycelium. The hyphae may be without cross walls और divided into compartment by formation of septa. जो साइटोप्लाज्म होता है सेल का वो कंटिन्यूस रहता है सेंट्रल पोर के थ्रू। सेप्टम में जो सेंट्रल पोर होते हैं उनसे साइटोप्लाज्म कंटिन्यूस रहता है। कुछ स्टेजेस में often during transition to the sexual और asexual phase the mycelium forms tissue like aggregate. Mycelium एक टिश्यू लाइक एग्रीगेट बनाते थे जिसे हम बोलते हैं plectenchyma. Are you getting? So will move forward. अब हम कुछ फंगाई, FUNGI के ग्रुप्स पढ़ेंगे। देखिए, FUNGI को चार ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes. Phycomycetes को हम जाइगोमाइसीट्स भी बोलते हैं। तो हम एक एक करके सबके बारे में, आज हम सिर्फ जाइगोमाइसीट्स और एस्कोमाइसीट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम लोग रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ते हैं। नॉर्मल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं हम, हम किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप को ना लेके हम नॉर्मल रिप्रोडक्शन देखते हैं कि कैसे होती है। तो देखिए, अगर हम पहले बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो देखिए जैसे आपका ये एक हाईफाई है, ठीक है, ये दूसरा हाईफाई है, ठीक है, ये दो हाईफाई हैं, इन दोनों में न्यूक्लियस है। हमें पता है कि जो फंगस की जो बॉडी होती है वो हैप्लॉइड होती है, तो एन, ये जो न्यूक्लियस है वो एन है, ये भी एन है, इधर भी। अब क्या होगा कि इनमें फ्यूज़न होगा, तो देखिए कैसे होगा, ये पहले आपस में पास आएँगे, ये दोनों की, ये दोनों आपस में पास आएँगे, इन दोनों के बीच में जाइगोस्पोरेंजियम बनेगा। जाइगोस्पोरेंजियम, देखिए जाइगोस्पोरेंजियम में क्या हुआ, ये प्लाज्मोगैमी को फॉलो करेगा पर कैरियोगैमी को फॉलो नहीं करेगा। देखिए प्लाज्मोगैमी क्या होती है, फ्यूजन ऑफ साइटोप्लाज्म, तो इसमें साइटोप्लाज्म तो फ्यूज हो जाएगा लेकिन कैरियोगैमी फॉलो नहीं होगी, अभी फॉलो नहीं होगी। कैरियोगैमी क्या होती है, फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस तो एज इट इज दोनों के पड़ जाएँगे, इसके भी और इसके भी, तो जाइगोस्पोरेंजियम में प्ला-, प्लाज्मोगैमी होगी, ठीक है। अब क्या हुआ, जाइगोस्पोरेंजियम बन गया हमारा। देन क्या होगा, अब हम थोड़ा बड़ा जाइगोस्पोरेंजियम ले लें, ये हमारा जाइगोस्पोरेंजियम है। फिर क्या होगा, इनका न्यूक्लियस फ्यूज हो जाएगा कुछ टाइम बाद, तो कैरियोगैमी हो जाएगी। अब न्यूक्लियस फ्यूज हो गया तो मतलब क्या होगा, न्यूक्लियस टू एन हो जाएगा, ठीक है। आफ्टर दैट क्या होगा कि मियोसिस होगी।
मियोसिस होगी और जो सरफेस होगा उस पर फ्रूटिंग बॉडी डेवलप करना शुरू कर देंगी, ये फ्रूटिंग बॉडी बन जाएगी। फ्रूटिंग बॉडी में क्या होगा कि जब ये मियोसिस होगी तो स्पोर्स बनेंगे, और जो ये स्पोर्स बनेंगे ये होंगे जाइगोस्पोर्स। Are you getting? ये हैप्लॉइड होंगे और ये जाइगोस्पोर्स होंगे क्योंकि इसमें मियोसिस हो रही है। तो ये जाइगो, जो जाइगोस्पोर्स बनेंगे अब ये इन्वायरमेंट में रिलीज होंगे और ये क्या बनाएँगे, again hyphae. Are you getting? मेरे हिसाब से आप लोगों को समझ में आया होगा क्या होता है। देखिए मैं आपको दोबारा बताती हूँ, ये आपका एक हाईफाई है, ये दूसरा हाईफाई है, इन दोनों, ये दोनों आपस में पास आएँगे और फ्यूज़न होगा। तो इसमें पहले फ्यूज़न साइटोप्लाज्म का होता है जिसे बोलते हैं प्लेस-, प्लाज्मोगेमी, ठीक है, फ्यूज़न ऑफ साइटोप्लाज्म। देन क्या होगा, जो ये बीच में जो ये स्ट्रक्चर बना है ये गोल गोल, इसे हम बोलेंगे जाइगोस्पोरेंजियम। इनमें न्यूक्लियस फ्यूज नहीं होगा लेकिन साइटोप्लाज्म फ्यूज हो जाएगा, ठीक है। आफ्टर दैट जाइगोस्पोरेंजियम कुछ टाइम बाद क्या होगा, न्यूक्लियस फ्यूज करता है, टू एन हो जाएगा न्यूक्लियस, ठीक है, जब फ्यूज होगा। देन क्या होगा, फिर यहाँ पर हमारा न्यूक्लियस फ्यूज होने के बाद मियोसिस होगी और फ्रूटिंग बॉडीज में स्पोर्स बनेंगे जिन्हें हम बोलते हैं जाइगोस्पोर्स, ठीक है। हैप्लॉइड होंगे वो क्योंकि मियोसिस हो रही है। अब ये स्पोर्स जब मैच्योर हो जाएँगे, जर्मिनेट होंगे, तो ये एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाएँगे। जब ये रिलीज होंगे तो अगेन जाके ये ऐसे ही हाईफाई बना लेंगे। आर यू गेटिंग? और ये जो स्पोर्स होंगे वो एन होंगे क्योंकि हैप्लॉइड मियोसिस हो चुकी है। मेरे हिसाब से आप लोगों को ये चीज़ समझ में आई होगी कैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। अगर हम बात करें एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की, वो बहुत ईजी है। देखिए एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में क्या होगा, सिंपली जैसे आपका ये माइसीलियम है, ठीक है, तो इसमें क्या होगा आपका कि यहाँ पे एन न्यूक्लियस है अगेन, ठीक है, तो ये हैप्लॉइड बॉडी हमें पता है। अब इसमें स्पोरेंजियम बनेगा और माइटोसिस होके स्पोर्स बनेंगे, ये माइटोसिस होके स्पोर्स बनना शुरू हो जाएँगे। जब ये स्पोर्स बनेंगे, जब ये फिर ये स्पोरेंजियम टूटने लगेगा और स्पोर्स रिलीज हो जाएँगे, ठीक है, स्पोर्स रिलीज हो गए तो फिर क्या बनेगा, तो ये फिर अगेन हमारा हाईफाई बन जाएगा, स्पोर्स रिलीज होके सेम जैसे ये हाईफाई बना था अगेन हाईफाई बन जाएगा। और ये जो स्पोर्स बनते हैं माइटोसिस होके जो ये स्पोर्स बनते हैं, इन्हें हम बोलते हैं जू स्पोर्स या फिर एपेलेनो स्पोर्स। आर यू गेटिंग? इनको क्या बोलते हैं हम, जू स्पोर्स। जू स्पोर्स ज़्यादातर हम मोटाइल फ्लैज, जिनमें फ्लैजिला होता है, जो मोटाइल मूव कर सकते हैं, उन्हें बोलते हैं हम जू स्पोर्स। एपेलेनो स्पोर्स तो मूव नहीं कर पाते, ठीक है। मेरे हिसाब से आपको सेक्सुअल और asexual mode of reproduction easily समझ में आया होगा। अब हम इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। देखिए, reproduction in fungi can take place by vegetative means, fragmentation, fission and budding. Asexual reproduction is by spores called conidia. ये कॉनिडिया आप लोग आगे जाके देखेंगे कि कैसे एस्कोमाइसीट्स में हम उन्हें कॉनिडिया कहते हैं, ठीक है। कोनिडिया और स्पोरेन, स्पोरेंजियो स्पोर्स। स्पोरेंजियो स्पोर्स आपको समझ में आया, जो अभी हमने देखा कि जैसे यहाँ पे जब ये एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है तो इन्हें हम स्पोरेंजियो स्पोर्स कह रहे थे। स्पोरेंजियो स्पोर्स जो अंदर स्पोर्स बन रहे थे। आर यू गेटिंग? स्पोरेंजियो या जू स्पोर्स या एप्लेनो स्पोर्स और zoospores and sexual reproduction is by oospores, ascospores and basidiospores. The various process, spores are produced in distinct structure called fruiting bodies. The sexual uh, cycle involves the following three steps. First is plasmogamy, second is karyogamy and third is meiosis in zygote. देखिए प्लाज्मोगैमी क्या होती है? फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म, जो हमने देखा था अभी कि फ्यूजन हो रहा था हमारा प्रोटोप्लाज्म में और क्या बन रहा था? जाइगोस्पोरेंजियम, ठीक है। देन कैरियोगैमी हुई थी उसके बाद जाइगोस्पोरेंजियम में, जिसके न्यूक्लियस फ्यूज हो गए थे। जब न्यूक्लियस फ्यूज हो गए फिर हमने क्या देखा था कि उसमें मियोसिस हुई उसमें और स्पोर्स बने, उस जाइगोट में मियोसिस हुई एंड अगेन हैप्लॉइड स्पोर्स बने थे, जिन्हें हमने बोला था जाइगोस्पोर्स, और फिर वो इन्वायरमेंट में रिलीज हो जाते हैं और अगेन हाईफाई बनाते हैं, ठीक है। When a fungus reproduce sexually, two haploid hyphae of compatible mating types come together and fuse. In some fungi the fusion of two haploids are immediately result in diploid cells. However in other, अब ये अदर फंजाई के बारे में हम लोग देखेंगे कि पर्टिकुलर फंजाई में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है कि बेसिडोमाइसीट्स, एस्कोमाइसीट्स में ये डाइकैरियन की स्टेज फॉलो करते हैं, कैसे क्या होता है ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। The fungi form fruiting body in which reduction division occur leading to formation of haploid spores. Haploid spores बन गए थे। अब हम आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं जाइगोमाइसीट्स की, पहले ग्रुप की, जिसे हम बोलते हैं फाइकोमाइसीट्स ऑल्सो। ये एक्वाटिक होते हैं। ये डिकेइंग कहाँ प्रेजेंट मिलते हैं हमें? Decaying wood in moist and damp places और ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं प्लांट्स पे, ठीक है। अब इनकी हम रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें, the haploid hyphae of two compatible individual fuse forming a zygote. दो हैप्लॉइड हाईफाई ये फ्यूज करेंगे और एक जाइगोट बनाएंगे, which becomes a resistant zygospore. Zygospore आपको याद है, जाइगोस्पोर्स बनते हैं। When this zygospore germinate it quickly undergo meiosis. आपको याद है जाइगोस्पोरेंजियम बनता है, उसमें जाइगोस्पोर्स बनते हैं, वो रेजिस्टेंट होते हैं, फिर उनमें मियोसिस होती है जिन्हें हम हाई हैप्लॉइड स्पोर्स कहते हैं, germinating new haploid hyphae and asexual sporangiospores. These sporangiospores may then be distributed and germinate into new genetically identical individual, each producing their own haploid hyphae. हर कोई अपना हाईफाई बनाता है। When the hyphae of two compatible individuals come in contact with one another, they will fuse and generate new zygospore, thus completing the cycle. मेरे हिसाब से आपको ये चीज़ इजीली समझ में आई होगी। अब अब हम बात करते हैं एस्कोमाइसीट्स के बारे में। देखिए एस्कोमाइसीट्स को हम एस्कस से कहते हैं सेक फंजाई। जैसे सेंटा क्लॉस का आपने बैग देखा है, उसका बैग जो होता है वो सेक होता है, सेक टाइप। तो commonly known as sac fungi, the ascomycetes are unicellular, example yeast, multicellular penicillium, they are saprophytic, decomposer, parasitic और कोप्रोफाइलस, ग्रोइंग ऑन डंग। ठीक है, अब हम इसकी थोड़ा सा एक बार रिप्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं कि कैसे इसमें रिप्रोडक्शन की साइकिल होती है। तो चलिए हम एक बार एस्कोमाइसीट्स के बारे में देखते हैं। देखिए पहले अगर हम इसमें एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की बात कर लें तो सपोज कीजिए ये आपका हाईफाई है, ठीक है। इसमें क्या होगा, आपके स्पोर्स होते हैं एक्सोजीनस, इसमें एक्सोजीनस स्पोर्स होंगे। इन एसेक्सुअल स्पोर्स को हम बोलते हैं कोनिडिया। आपको याद है वहाँ वर्ड आया था रिप्रोडक्शन में कोनिडिया, मैंने आपको बताया था हम एस्कोमाइसीट्स वगैरह में डिस्कस करेंगे, तो इन्हें बोलते हैं हम कोनिडिया। इनमें क्या होता है, ये रिलीज हो जाते हैं और ये हाईफाई बना लेते हैं। एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में तो आपको कुछ नहीं करना, कुछ नहीं, स्पोर्ट्स हैं वो रिलीज हो गए तो अगेन हाईफाई बना लेंगे, जिन्हें हम बोलते हैं कोनिडियोफोर्स। ठीक है, अब हम बात करते हैं सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन कैसे होता है। देखिए जैसे आपका ये हाईफाई है, एक आपका हाईफाई यहाँ पर है, ठीक है, ये आपका ये सेप्टम डिवाइड हुआ, ठीक है, यहाँ पर भी कोनिडिया के स्पोर्ट्स हैं, ये आपस में फ्यूज करेंगे। तो ये जब ये फ्यूज करेंगे, देखिए जब ये फ्यूज, अब देखिए आपस में फ्यूज करेंगे तो एक एस्कस लाइक स्ट्रक्चर बनाएँगे और इनमें न्यूक्लियस होगा। ये डाइकैरियन फेज हो गया। डाइकैरियन मीन्स न्यूक्लियस पड़ा है as it is, N plus N. देखिए दोनों न्यूक्लियस, एक ये न्यूक्लियस, एक ये न्यूक्लियस, दोनों न्यूक्लियस पड़ा है। और इस बैग को हम क्या बोलेंगे, इस बैग को हम क्या बोलेंगे, एस्कस, इसलिए बोलते हैं सेक फंजाई, इसलिए हम इन्हें कहते हैं एस्कोमाइसीट्स। ठीक है, अब क्या होगा, ये इन, ये स्टेज क्या हो गई, डाइकैरियन। ठीक है, अब कैरियोगैमी होगी। Karyogamy means fusion of nucleus, then क्या होगा, अब न्यूक्लियस का फ्यूजन होगा हाईफाई के ऊपर, तो ये न्यूक्लियस का फ्यूजन हो गया, टू एन हो गया। ठीक है, अब क्या होगा, मियोसिस होगी। जब मियोसिस होगी तो ये जो एस्कस है इसमें क्या हो जाएँगे, चार बन जाएँगे हमारे न्यूक्लियस। अब ये अगेन चार बन जाएँगे, तो ऐसे ये एक नहीं होते, काफ़ी सारे ऐसे बन जाते हैं हाईफाई, और एक बैग लाइक स्ट्रक्चर में बनते हैं जिसे हम बोलते हैं एस्कोकार्प। इस बाहर जो ये अंदर जिस स्ट्रक्चर में रहेंगे, मीन्स जो प्रोटेक्ट इसे बाहर से करके रखेगा उसे बोलेंगे हम एस्कोकार्प। और इन जो ये बने अब इनमें माइटोसिस होती है, यहाँ माइटोसिस होगी तो ये अब फोर थे अब एट हो जाएँगे, आर यू गेटिंग। फिर ये जर्मिनेट होंगे, ठीक है, मैच्योर होंगे, जर्मिनेट होंगे और ये रिलीज कर जाएँगे बाहर। जब ये रिलीज कर जाएँगे तो अगेन क्या बन जाएँगे, हाईफाई बना लेंगे।
मेरे हिसाब से आप लोगों को समझ में आया होगा क्या हुआ। देखिए एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में कुछ नहीं, नॉर्मली हाईफाई थे, उनके ऊपर कोनिडिया जो स्पोर्स होते हैं एसेक्सुअल स्पोर्स वो, अम, अम, बन, बन रहे थे, वो नॉर्मली रिलीज कर गए एनवायरनमेंट में, तो एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन हो गया। लेकिन सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में क्या होगा, कोनिडिया स्पोर्स यहाँ पर भी हैं और एक दूसरी हाईफाई पे और है। जब ये दोनों कोनिडिया स्पोर्स फ्यूज करेंगे तो इनमें फ्यूजन क्या होगा, पहले प्लाज्मोगेमी होगा। एक सेक लाइक स्ट्रक्चर है, ये बैग जो बैग है ये सेक लाइक स्ट्रक्चर एस्कस जिसे हम बोलेंगे, इनमें डाइकैरियोनिक स्टेज आएगी, means nucleus as it is पड़ा है पर साइटोप्लाज्म फ्यूज कर गया, प्लाज्मोगेमी हो गई। फिर कैरियोगेमी होगी, न्यूक्लियस का फ्यूजन होगा, टू एन बनेगा। देन जब टू एन ये हमारा बन गया, इसको फिर इसको फॉलो करेगा मियोसिस, मियोसिस फॉलो करेगा तो एन हो जाएगा, चार न्यूक्लियस बन जाएँगे। चार न्यूक्लियस के बाद माइटोसिस होगी, फिर बनेंगे आठ हमारे माइटोसिस, क्योंकि अब मियोसिस के बाद अब दोबारा मियोसिस तो कर नहीं सकते, तो माइटोसिस होगी और एक बाहर कवर बन जाएगा जिसे हम बोलेंगे एस्कोकार्प, ठीक है। और काफ़ी सारे ऐसे होते हैं और फिर ये इन्वायरमेंट में रिलीज कर जाएँगे अगेन स्पोर्ट्स, तो अगेन हाईफाई बना लेंगे। मेरे हिसाब से आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो अब हम देखते हैं, commonly known as sac fungi, the ascomycetes are unicellular, multicellular, penicillium और ये कॉप्रोफिलस पे भी, अ, ग्रो करते हैं। When the compatible haploid hyphae, अब देखिए हैप्लॉइड होते हैं हमें पता है hyphae, fuse with one another, their nuclei do not immediately fuse. पहले न्यूक्लियाई फ्यूज नहीं होगा, पहले क्या होगा, साइटोप्लाज्म फ्यूज होगा इनका, ठीक है, पहले प्ला-, प्लाज्मोगेमी होगी। The dikaryotic hyphae form structure called asci. Dikaryotic means N plus N पड़ा हुआ है तो डाइकैरियन बन गया वो हमारा। यहाँ पर एक एस्कस में दो न्यूक्लियस पड़े हुए हैं तो उसे हमने क्या बोला, एस्काई, एस्कस बोल सकते हैं हमने। In which karyogamy nuclear fusion occur, उस एस-, एस्कस में पहले पहले प्लाज्मोगेमी होगी, देन कैरियोगेमी होगी। These asci are embedded in ascocarp, ये एस्कोकार्प में एम्बेड कर जाएँगे। एस्कोकार्प मीन्स ये जो बाहर स्ट्रक्चर बना था इसमें ये काफ़ी सारे पड़े हुए थे। और फ्रूटिंग बॉडी और of the fungus, the karyogamy in the asci is followed immediately by meiosis and production of ascospores. अब क्या बन जाएँगे ये एस्कोस्पोर्स। देखिए अगर बेसिडियोमाइसीट्स की बात आती है तो उन्हें आप बोल दीजिए बेसिडियोस्पोर्स, एस्कोमाइसीट्स की बात आती है तो आप उन्हें बोल दीजिए एस्कोस्पोर्स, ठीक है। The ascospores are disseminated, the ascospores are disseminated, germinate to form a new haploid mycelium. Asexual conidia may be produced by the haploid mycelium. Many ascomycetes appear to have lost the ability to reproduce sexually and reproduce only via conidia. मेरे हिसाब से आप लोगों को ये इजीली समझ में आया होगा कि कैसे इसमें पूरी सेल की साइकिल, अ, कैसे इसमें रिप्रोडक्शन की फेज पूरी साइकिल होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। उम, अगर कोई डाउट हो आपको तो आप कमेंट कर सकते हैं या मुझे Gyanvarsha query at the rate Gmail dot com पर मेल करके पूछ सकते हैं। ये मटेरियल जो है मैं Gyanvarsha Telegram channel पर अपलोड कर दूंगी। Thank you.